C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा एक की उर्दू की ध्वनि पाठ्य पुस्तक शहनाई, भाग एक।
सफ़ा पचासी, सबक तेरह, शेर और मच्छर। एक शेर जंगल में दरख्त के नीचे सो रहा था। एक मच्छर भिनभिनाता हुआ शेर के पास आ पहुँचा। शेर का खून चूसने के लिए उसके आसपास मंडलाने लगा। मच्छर की आवाज़ से शेर की आँख खुल गई। उसने मच्छर से कहा, ऐ हकीर कीड़े, दूर हो जाओ, मेरे पास न आओ। तुझे मालूम नहीं, मैं जंगल का बादशाह हूँ। मच्छर ने कहा,
मैं तुमसे नहीं डरता।
मच्छर की ये बात सुनकर शेर को गुस्सा आ गया। यहाँ पर एक तस्वीर है जिसमें पेड़ के नीचे एक शेर बैठा है और वहीं पर एक मच्छर उड़ रहा है। सफा नंबर छियासी। और उसने मच्छर को मारने के लिए अपना पंजा उठाया। मच्छर, जो कि शेर के गाल पर बैठा था, पंजा देखते ही उड़ गया। शेर का जोरदार पंजा खुद उसके गाल पर लग गया और गाल जख्मी हो गया। अब मच्छर को शरारत सूझी और शेर के दूसरे गाल पर जा बैठा। शेर ने गुस्से में मच्छर को मारने के लिए फिर पंजा उठाया। लेकिन ये क्या हुआ? मच्छर फिर से उड़ गया और जोरदार पंजा दोबारा शेर के दूसरे गाल पर लग गया। फटाक! अब शेर का दूसरा गाल भी जख्मी हो गया। शेर के गाल से खून बहने लगा। शेर बेबस हो गया। मच्छर शेर के पास मंडला रहा था। तंग आकर शेर वहाँ से उठा और खामोशी से चला गया। शेर को जाते देखकर मच्छर ने कहा,
दोस्त अपने आप पर गुरूर नहीं करना चाहिए।
लोक कहानी।
सफ़ा सतासी। मश्क एक। इन लफ्ज़ों को लिखवाइए। जंगल, खाली जगह, शेर, खाली जगह, दरख्त, खाली जगह, ज़ख्मी, खाली जगह। दो। हुरूफ को मिलाकर लफ्ज़ बनवाइए। मीम, छ, र, खाली जगह, बराबर, खाली जगह।
दाल, वाव, सीन, ते, बराबर खाली जगह। जीम, नून, गाफ, लाम, बराबर खाली जगह। गैन, रे, वाव, रे, बराबर खाली जगह। हे, काफ, ये, रे, बराबर खाली जगह। असातिज़ा के लिए हिदायात। कहानी की तस्वीरों को दिखाकर बच्चों से बातचीत करें। बच्चों से घर वालों से सुनी किसी कहानी को जमात में सुनवाया जाए।
सफ़ा अट्ठासी। तीन। नीचे दिए हुए लफ्जों के हुरूफ अलग-अलग लिखवाइए। शेर, खाली जगह खाली जगह खाली जगह। गाल, खाली जगह खाली जगह खाली जगह। खून, खाली जगह खाली जगह खाली जगह। दरख्त, खाली जगह खाली जगह खाली जगह खाली जगह। कीड़े, खाली जगह खाली जगह खाली जगह खाली जगह। चार। नीचे दी हुई तस्वीरों के नाम लिखवाइए। शेर, खाली जगह। मच्छर, खाली जगह। लोमड़ी, खाली जगह। चीता, खाली जगह।
सफ़ा उन्यासी, पाँच। शेर और मच्छर की तस्वीर बनवाकर रंग भरवाइए। शेर, नीचे खाली जगह दी हुई है जिसमें शेर की तस्वीर बनानी है। मच्छर, नीचे खाली जगह दी हुई है जिसमें मच्छर की तस्वीर बनानी है।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा एक की उर्दू की ध्वनि पाठ्य पुस्तक शहनाई भाग एक। वाचन स्वर उज़मा जमाल जाफरी और असर नवाज़ उस्मानी। तकनीकी निर्देशन बटी लैंगलिंगडो। ध्वनियांकन विकास सांगवान। निर्माण सहायक मीनाक्षी कुकरेती। निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.